Hello guys, welcome back to my channel. सबसे पहले आप सभी का thanks हमारे चैनल से जुड़ने के लिए। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं या आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं education paper 2 Pervious year के कुछ क्वेश्चन पेपर जो कि आपका ऑनलाइन हुआ था 2021 में। तो चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे है। How many types of disabilities are listed in the PWD Act 2016 of India? Bharat के PWD अधिनियम 2016 में कितने प्रकार की विकलांगता सूचीबद्ध है? 5, 15, 21 या 27? फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है अकॉर्डिंग टू यूजीसी वो है डी। बट अगर आप देखें कि आपकी बुक के अंदर या आप गूगल करके देखते हैं तो सी जो है इसका राइट आंसर मिलता है। I don't know why UGC give D is the right answer. आइए देख लेते हैं किस किस टाइप की जो है डिसेबिलिटी आपकी होती हैं। देखिए, जो right of person with disability bill आया था, यानी कि जो एक्ट आया था 2016 के अंदर, उसके अंदर सारी यही जो है 21 टाइप की डिसेबिलिटी गिवन थी, जिसमें ब्लाइंडनेस से स्टार्ट है, उसके बाद low vision, leprosy person, hearing impairment, locomotor disability, dwarfism, intellectual disability, और ये कुछ जो है सारी टोटल क्या है आपकी 21 टाइप की डिसेबिलिटी इसके अंदर गिवन है। कहीं भी जो है 27 टाइप गिवन नहीं है, बट यूजीसी ने 27 को ही सही माना है, ठीक है, और हमारे अकॉर्डिंग 21 ही सही आंसर है। आप क्या कहते हैं फ्रेंड्स, आपका हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे असर्शन और रीजन गिवन है। 2021 का जो पेपर था उसके अंदर असर्शन और रीजन वाले क्वेश्चन ही ज़्यादा आए थे, ठीक है। तो आगे भी पॉसिबिलिटी है कि इसी तरह के क्वेश्चन आए, क्योंकि सभी एग्जाम का पैटर्न यही हो गया है कि असर्शन और रीजन वाले क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो असर्शन आपकी क्या कहती है, democratic management is based on the principle of people's participation. जो डेमोक्रेटिक यानी कि जो प्रजातांत्रिक जो प्रबंधन होता है वो लोगों के पार्टिसिपेशन के ऊपर बेस्ड होता है, ये कहता है। रीजन आपका कहता है a leader who takes administrative decision by himself herself believes in democratic procedure. कहता है जो लीडर होता है जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लेता है, ठीक है, स्वयं अपने आप में, ठीक है, बिलीव इन डेमोक्रेटिक प्रोसीजर, वो डेमोक्रेटिक प्रोसीजर में बिलीव करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो असर्शन है वो तो सही है, बट रीजन क्या है आपका गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर है। वैसे हम लीडरशिप की बात कर लेते हैं, जो आपकी लीडरशिप जो होती है उसकी जो टाइप होती हैं कुछ इस तरह से होती हैं कि अथॉरिटेरियन लीडरशिप आपकी एक होती है। अथॉरिटेरियन लीडरशिप जिसको सत्तावादी नेतृत्व या स्ट्रिक्ट लीडरशिप भी बोलते हैं, अथॉरिटेरियन लीडरशिप, ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं, स्ट्रिक्ट लीडरशिप बोलते हैं। ये स्ट्रिक्ट टाइप की लीडरशिप होती है। उसके बाद पार्टिसिपेटिव, जिसको सहभागी भी बोलते हैं। इसके बाद आपकी आती है डेलीगेटिव, इसकी हमारी एक अलग से भी वीडियो है, आप उसमें भी देख सकते हैं। डेलीगेटिव लीडरशिप जिसको प्रतिनिधि नेतृत्व बोलते हैं। इसी का दूसरा नाम क्या है, लाइसेज फेयर लीडरशिप। इसके अलावा एक आपकी ट्रांजैक्शनल लीडरशिप होती है। इस नेतृत्व में जो टीम मेंबर आपका होता है वो अच्छा वर्क परफॉर्म करते हैं, ठीक है, और उन्हें जो है रिवार्ड या फिर पनिशमेंट भी इसमें मिलता रहता है, ठीक है। ये अगर आपका क्वेश्चन आ जाए कि रिवार्ड और पनिशमेंट पे जो बेस्ट लीडरशिप है वो कौन सी है, तो आपकी क्या है, ट्रांजैक्शनल लीडरशिप है। उसके बाद एक ट्रांसफॉर्मल आती है, ट्रांसफॉर्मल लीडरशिप। इस प्रकार के नेतृत्व में लीडर जो है अपने फॉलोअर्स को किसी टारगेट को अचीव करने के लिए प्रोत्साहित करता है, उन्हें वह सशक्त भी बनाता है। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि लीडर क्या होता है, एक रोल मॉडल के रूप में काम करता है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो ट्रांसफॉर्मेशनल जो लीडरशिप होती है उसमें लीडर कैसा होता है, ठीक है, तो एक रोल मॉडल के रूप में वो काम करता होता है। ये आपको ये मिल सकता है कि जिस किस प्रकार की लीडरशिप के अंदर जो लीडर होता है वो एक रोल मॉडल की भूमिका में होता है, तो आपकी आएगी ट्रांसफॉर्मेशनल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आपको दो लिस्ट गिवन है जिसमें आपको मैच करना सिस्टम ऑफ एजुकेशन को meaning of the system of education से। Inclusive education, special education, integrated education, normal education, ये आपके गिवन है, ठीक है। ये यहाँ पे मीनिंग गिवन है where the disabled children are taught in separate institution, जहाँ पे डिसेबल्ड चिल्ड्रन को कहाँ पे पढ़ा जाता है, अलग से इंस्टीट्यूशन में। Where the children with special needs are taught along with normal, यहाँ पे जो चिल्ड्रन है स्पेशल नीड वाले उनको नॉर्मल बच्चों के साथ पढ़ा जाता है। Where the children without any special needs are taught, जहाँ पे वो बच्चे पढ़ाए जाते हैं जो बच्चे बिना किसी स्पेशल नीड के होते हैं उनको पढ़ाया जाता है, ठीक है। थर्ड में फोर्थ कहता है where disabled children are taught in the same class with special care, जहाँ पर डिसेबल्ड चिल्ड्रन को पढ़ाया जाता है सेम क्लास में स्पेशल केयर के साथ। तो इसका जो मैच करेगा इंक्लूसिव एजुकेशन जो है आपकी मैच करेगी सेकंड के साथ, ठीक है, जहाँ पे स्पेशल नीड चिल्ड्रन को क्या है नॉर्मल के साथ पढ़ाया जाता है। आपकी जो स्पेशल एजुकेशन है ये आपकी मैच करेगी फर्स्ट के साथ, where the disabled children are taught in separate institution, ठीक है। इंटीग्रेटेड एजुकेशन का जो कंसेप्ट है वो आपका मैच करेगा where disabled children are taught in the same class with special care. उसके बाद नॉर्मल एजुकेशन आती है। नॉर्मल एजुकेशन आपकी जो है यही आपका बचता है, ये आपका यहाँ पे मैच करेगा। तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। और आपको ये भी बता दें फ्रेंड्स कि जो इंटीग्रेटेड एजुकेशन है इसका जो कंसेप्ट है वो 1974 के अंदर आया था, ठीक है। ये क्या है, एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी जिसमें स्पेशल नीड वाले चिल्ड्रन को रेगुलर स्कूल्स में एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी दी गई थी। स्पेशल एजुकेशन का कंसेप्ट जो है पूरे वर्ल्ड के अंदर ही एटीन्थ सेंचुरी में आया था। एटीन्थ सेंचुरी जो है इनके लिए एक वरदान साबित हुई थी जो स्पेशल बच्चे थे। इसके बाद अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में पीडब्ल्यूडी एक्ट आया था हमारा 1995 के अंदर, पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट, ठीक है, जिसमें इनको जो है ज़्यादा जो भी प्रोविज़न हमारी इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाने थे या जो भी फैसिलिटीज़ दी जानी थी वो सब इसके अंदर गिवन है पीडब्ल्यूडी एक्ट 1995 के अंदर। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि स्पेशल एजुकेशन का फादर किसे कहा जाता है, ठीक है, फादर ऑफ स्पेशल एजुकेशन, तो ये आपका आएगा सैमुअल किर्क। इन्होंने ही जो है इसकी शुरुआत की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who among the following has propounded scientific management theory? निम्नलिखित में से किसने वैज्ञानिक प्रबंधन सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? गुलिक एंड यूरिक ने, एल्टन मायो ने, या फिर एफ डब्ल्यू टेलर ने, या फिर पीटर ड्रकर ने? तो ये जो सिद्धांत देने वाले थे, साइंटिफिक मैनेजमेंट जो थ्योरी थी ये दी गई थी आपकी एफ डब्ल्यू टेलर के द्वारा, यानी कि सी जो है आपका राइट आंसर है। इसके अलावा जो आपके ये लूथर गुलिक और यूरिक है, इनमें से सिर्फ गुलिक की बात कर लेते हैं, लूथर गुलिक की। तो लूथर गुलिक ने डिपार्टमेंटाइजेशन की थ्योरी दी थी।
इसके अलावा पोस्ट कोरब भी जो है इन्हीं के द्वारा दिया गया था। आप हमें पोस्ट कोरब की फुल फॉर्म लिख करके कमेंट कर सकते हैं कि पोस्ट कोरब है क्या, ठीक है। Theory of management and scientific management जो है वो एल्टन मायो ने दी थी, ठीक है। Theory of management and scientific management ये एल्टन मायो के द्वारा दी गई है। इसके अलावा साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी जो है, जो यहाँ पे गिवन ही है, scientific management theory F W Taylor की है। पीटर ड्रकर की जो है थ्योरी ऑफ मैनेजमेंट भी है इनकी एक। इसके अलावा इनका एक स्मार्ट सिद्धांत भी है, ठीक है, एक मेथड है ये स्मार्ट मेथड, जिसके अंदर आप ये देख सकते हैं कि मैनेजमेंट के जो ऑब्जेक्टिव हैं वो वैलिड है या नहीं। यानी कि जो स्मार्ट है इसकी जो फुल फॉर्म है वो क्या होगी, specific, measurable, achievable, realistic and time related. ये फ्रेंड्स आपको याद रखना है क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, Who among the following list of thinkers of management has developed the theory of variation? Theory of variation से थ्योरी ऑफ चेंज भी कहा जाता है, ठीक है। प्रबंधन के विचारकों की निम्नलिखित सूची में से किसने विविधता के सिद्धांत को विकसित किया था? फ्रेंड्स इसके ऊपर हमारी एक वीडियो पहले भी है जो कि एग्जाम से कुछ दिन पहले ही दी गई थी और उसी वीडियो में से तीन से चार क्वेश्चन जो है इस एग्जाम के अंदर आए थे, ठीक है। तो अगर आप वो वीडियो ठीक से देख लेते हैं तो आपकी काफ़ी जो प्रॉब्लम है इस लेसन को लेकर के, इस चैप्टर को लेकर के वो सोल्व हो जाएँगी। तो देखिए ये जो थ्योरी है थ्योरी ऑफ वेरिएशन, ये आपकी दी गई थी एडवर्ड डेमिंग के द्वारा, ठीक है। एडवर्ड डेमिंग ने जो है आपकी थ्योरी दी थी थ्योरी ऑफ वेरिएशन या थ्योरी ऑफ चेंज। वेरिएशन का क्या मतलब होता है कि बिजनेस के अंदर हमेशा पीपल के बीच में, प्रोडक्ट के बीच में, या तो वो पीपल होते हैं या वो प्रोडक्ट आपका होता है, ठीक है, या आपकी सर्विस हो सकती है या आपकी आउटपुट हो सकती है। इन चीज़ों के बीच में आपको वेरिएशन मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। किसी भी सिस्टम की आउटपुट जो है उसके दो परिणाम होंगे या दो प्रकार की वेरिएशन उसके अंदर देखी जाएगी, ठीक है। वो दो प्रकार की वेरिएशन कहीं कहीं पे आपको मेंशन मिलेगा। ये आपकी होती है कॉमन काज वेरिएशन, नेक्स्ट आपकी होती है स्पेशल।
Special cause variation. Walter Shewhart ने भी दो प्रकार की जो है वेरिएशन बताई है। वाल्टर शिवार्ट ने, ये भी आपको याद रखनी है। दो प्रकार की वेरिएशन बताई है। कौन सी दो प्रकार की है? एक कंट्रोल्ड वेरिएशन होती है, नेक्स्ट आपकी क्या होती है? अनकंट्रोल्ड। ये दो प्रकार की वेरिएशन इन्होंने बताई है। तो चलिए इसका राइट आंसर आपका बी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे फिर से असर्शन और रीजन, जैसे कि मैंने बताया था कि इस क्वेश्चन, इस पेपर के अंदर असर्शन और रीजन से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। असर्शन और रीजन बना करके क्वेश्चन आए हुए थे। तो देखिए असर्शन क्या कहता है, NAAC assesses and accredits only those institutions of higher learning that have either completed 6 year of establishment or have produced 2 batches of graduates. Reason कहता है IQAC helps to find out the new courses to start and recruit teachers. देखिए नैक क्या होती है, सबसे पहले तो नैक की ही बात कर लेते हैं। ये आपकी होती है national assessment and accreditation council. Council. I, I Q A C क्या होता है आपका? Internal quality assurance cell. जब तक आपको इनकी फुल फॉर्म नहीं आएगी आप क्वेश्चन को सोल्व नहीं कर पाओगे, आपको नहीं पता चलेगा कि किसके बारे में पूछा गया है, क्या पूछा गया है, क्या सही है क्या गलत है। अगर आपको इन दोनों का पता है, फुल फॉर्म आपको पता है, तो आपका क्वेश्चन अपने आप यहाँ से ठीक हो जाएगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन बी, ठीक है, क्योंकि ए इसमें सही है कि नैक किसको एक्सेस करती है और एक्रीडिटेशन देती है उन इंस्टीट्यूशंस को जो हायर लर्निंग के हैं, या तो उन्होंने अपने 6 ईयर जो है एस्टेब्लिशमेंट के वो कंप्लीट कर लिए हैं, या फिर उन्होंने 2 बैच जो है ग्रेजुएट्स के निकाल दिए हैं, ठीक है। तो इसलिए जो है बी जो है इसका राइट आंसर है। कहता है कि ए आपका ट्रू है और ये जो आई क्यू ए सी है इंटरनल क्वालिटी एश्योरेंस जो कि क्वालिटी को चेक करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आर जो रीजन जो है वो गलत दिया गया है। ये क्या कहता है कि ये नए कोर्सेज को फाइंड आउट करता है या नए टीचर्स को जो है क्या करता है, रिक्रूट करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, how does organisational climate affect the employees in an organisation? किसी संगठन में संगठनात्मक माहौल कर्मचारियों को कैसे प्रभावित करता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका बी, प्रोडक्टिव लेवल को। ये आपका प्रभावित करेगा प्रोडक्टिविटी लेवल को और मोटिवेशन लेवल को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है,
The system of objective analysis of written और spoken verbal communication is known as. लिखित या उक्त मौखिक संचार के वस्तुनिष्ठ विश्लेषण की प्रणाली को निम्नलिखित के रूप में जाना जाता है: content analysis, factor analysis, interaction analysis या फिर प्रोफाइल एनालिसिस। तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका कंटेंट एनालिसिस। कंटेंट एनालिसिस क्या होता है? एक रिसर्च का टूल होता है, ठीक है, जो कि क्वालिटेटिव डाटा के ऊपर वर्क करता है। किसी के ऊपर वर्क करता है? क्वालिटेटिव डाटा के ऊपर। इसमें क्वालिटेटिव डाटा कैसा होता है? किसी के कहे हुए शब्द हो सकते हैं, कोई भी आपकी थीम हो सकती है, या कोई भी आपका कंसेप्ट हो सकता है, कोई वीडियो हो सकती है, कोई ऑडियो हो सकती है, कोई वीडियो हो सकती है, कोई ऑडियो हो सकती है। इन सब के ऊपर क्या है, कंटेंट एनालिसिस किया जाता है। कंटेंट एनालिसिस क्यों किया जाता है? किसी भी थीम या रिसर्चर जो है देखता है किसी थीम का या किसी के कहे गए शब्दों की उपस्थिति का या फिर उनका मीनिंग जो है उस मीनिंग के बीच में क्या रिलेशनशिप है, इन चीज़ों को वो जो है फाइंड आउट करते हैं। जैसे कि ओपिनियन पोल के द्वारा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के भविष्य को जो है उसकी पॉसिबिलिटी, उसकी हारने जीतने की पॉसिबिलिटी जो है यहाँ पे बताई जाती है इलेक्शन के समय में, ठीक है। तो ये पॉलिटिकल पार्टी की जीतने और हारने की पॉसिबिलिटी को बताना ये भी एक तरह का क्या है, कंटेंट एनालिसिस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following statement define the basic philosophy, theory and practice of teaching children according to critical pedagogy? Critical pedagogy के अकॉर्डिंग कौन सी जो स्टेटमेंट है वो डिफाइन करती है क्या फिलोसफी, थ्योरी, प्रैक्टिस किसकी, टीचिंग ऑफ चिल्ड्रन, यानी कि चिल्ड्रन को टीच करेंगे, ठीक है। क्रिटिकल पेडागोगी के अकॉर्डिंग हमें बताना है। Accepting multicultural needs to create equally comfortable learning environments for all children irrespective of culture and social origin. सांस्कृतिक और सामाजिक उत्पत्ति का ध्यान किए बिना सभी बच्चों हेतु बहुसांस्कृतिक आवश्यकताओं को समान रूप से आरामदायक अधिगम वातावरण बनाने की आवश्यकता को स्वीकार करना। या फिर option B, challenges traditional beliefs about the knowledge, look for alternatives and create knowledge through thoughts, experience and dialogue. ज्ञान के बारे में पारंपरिक मान्यताओं को चुनौती, विकल्पों की तलाश और विचारों, अनुभव और संवाद के माध्यम से ज्ञान का सर्जन करना, ठीक है। Next, emphasis on concept like compassion, Kind heartedness and healthy dialogue to ensure children's wellbeing and social development. बच्चों की भलाई और सामाजिक विकास सुनिश्चित करने के लिए करुणा, दया और स्वस्थ संवाद जैसी अवधारणाओं पर जोर देना, या फिर क्वेश्चनिंग डोमिनेंट बिलीफ और world views about knowledge and learning and discover deeper meaning and roots causes of the phenomena. ज्ञान और अधिगम के बारे में प्रबल मान्यताओं या विश्व के मान्य विचारों पर प्रश्न करना, परिघटना के गहरे अर्थ और मूल कारणों की खोज करना। ठीक है, तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। ठीक है, तो साथ ही इसके लिए बात कर लेते हैं फ्रेंड्स की जो क्रिटिकल पेडागोगी है उसके लिए जो क्रिटिकल पेडागोगी के लिए जाना जाता है पाउलो फ्रेरे को, क्योंकि पाउलो फ्रेरे क्या है, ये जो है एक फेमस राइटर रहे हैं और ये क्रिटिकल पेडागोगी के चैंपियन के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, एक टीचर का जो है क्या रोल होता है क्रिटिकल पेडागोगी के अंदर, टीचर जो है स्टूडेंट को जो है सोशल इक्वालिटी और जस्टिस के बारे में अवेयर करता है और साथ ही जो है क्लासरूम में स्टूडेंट को इश्यू ऑफ पावर के बारे में भी क्वेश्चन अराइज करने के लिए जो है क्रिटिकल पेडागोगी इनवाइट करती है। ठीक है, जैसे कि इसके इश्यूज क्या हो सकते हैं क्रिटिकल पेडागोगी के अंदर, जो इश्यूज होते हैं फ्रेंड, जैसे कि सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस के बारे में हो सकता है, रेस के बारे में हो सकता है, ठीक है, आपका क्लास हो सकती है, जेंडर हो सकता है, सेक्सुअल ओरिएंटेशन हो सकती है, या फिर एज से रिलेटेड इश्यूज भी आपके हो सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया which of the following are the characteristics of criteria reference interpretation of a test score. Option देख लेते हैं, अचीवमेंट ऑफ स्पेसिफिक स्किल और concept by each individual learner is assessed, कि प्रत्येक व्यक्तिगत शिक्षार्थी द्वारा विशिष्ट कौशल अवधारणाओं की उपलब्धि का आकलन किया जाता है, या फिर instructional objective are based on identified skills rather than on broader learning, निर्देशात्मक जो उद्देश्य होते हैं व्यापक सीखने के बजाय पहचाने गए कौशल पर आधारित होते हैं। Test item discriminate between examinees in term of their relative position in the group test. ठीक है, नेक्स्ट कहता है score are expressed in terms of percentile rank और standings to ensure inter examinee comparison. Next कहता है examinee can compare his own performance in terms of development of skill over testing occasions. एक परीक्षार्थी जो है परीक्षण के अवसरों पर कौशल के विकास के संदर्भ में अपने स्वयं के प्रदर्शन की तुलना कर सकता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो आपका रहेगा ऑप्शन ए, ये ठीक है। उसके बाद बी भी जो है इसी का है और जो है नेक्स्ट आपका ई, ये जो है आपका क्राइटेरिया रेफरेंस जो इंटरप्रिटेशन है उसके करेक्टरिस्टिक्स है। अब हम बात भी कर लेते हैं क्राइटेरिया रेफरेंस टेस्ट के बारे में और साथ ही नॉर्म्स रेफरेंस टेस्ट के बारे में बात करें। जो क्राइटेरिया रेफरेंस जो टेस्ट होता है एक तरह का ऐसा टेस्ट होता है जो स्टूडेंट के टेस्ट स्कोर का यूज़ करते हुए उसके एक्सपेक्टेड बिहेवियर के बारे में स्टेटमेंट जनरेट करने काम आता है। स्कूल के अंदर जो टीचर जो आपका टेस्ट लेते हैं वो आपका क्राइटेरिया रेफरेंस टेस्ट का एक एग्जाम्पल है। ठीक है, नॉर्म रेफरेंस टेस्ट की बात करें तो यहाँ पे टेस्टर की परफॉर्मेंस को पीर की परफॉर्मेंस से कंपेयर किया जाता है, यानी कि उसके जो एज ग्रुप के जो बंदे होते हैं।
एक आपका एग्जामिनी है और बाकी जो है उसकी क्लास के बंदों के बीच में जो है, उस क्लास के बच्चों के बीच में जो है उस, उनके साथ उसकी कंपैरिजन की जाती है, क्योंकि वो उसके जो है एज ग्रुप के होते हैं। तो ये आपका क्या है, नॉर्म रेफरेंस का एक एग्जाम्पल है। अगर हम बात करें अदर एग्जाम्पल की, जैसे कि कोई बच्चे जो हैं रेस के अंदर दौड़ रहे हैं, ठीक है, रेसर हैं, वो दौड़ रहे हैं, तो उनमें से कोई थर्ड पोजीशन पे अगर आता है, ठीक है, ये पोजीशन थर्ड पोजीशन है, तो थर्ड पोजीशन ये किसका एग्जाम्पल है, नॉर्म रेफरेंस का टेस्ट का एग्जाम्पल है, नॉर्म रेफरेंस टेस्ट का एग्जाम्पल, क्योंकि ये थर्ड पोजीशन दूसरों की दौड़ से, दूसरों की रेस से कंपेयर करते हुए जो है निकाली है कि उसकी पोजीशन थर्ड आई है, ठीक है, वो कितना दौड़ा है। नेक्स्ट अगर हम इसी के अंदर बात करें कि इस रेस के अंदर जो दौड़ा है उसने अगर टाइम की अगर बात की हो कि कितने टाइम में ये दौड़ पूरी की है, ठीक है, मान लो ये सौ मीटर की दौड़ है, ठीक है, और ये वो पूरी करता है फिफ्टीन मिनट के अंदर, या चार सौ मीटर की दौड़ फिफ्टीन मिनट के अंदर ये पूरी करता है, ठीक है, तो ये जो फिफ्टीन मिनट है, जो टाइम टेकन है उसके द्वारा, जो टाइम उसके द्वारा लिया गया है, ये क्राइटेरिया रेफरेंस का एक एग्जाम्पल है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी कंपैरिजन नहीं की गई है, ठीक है, ओनली टाइमिंग की बात की गई है, ठीक है, तो ये आपका जो है क्राइटेरिया रेफरेंस का एक बेस्ट एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। If the distribution of scores obtained by a group of examinees on a test is skewed negatively, then which of the following statement is false? यदि किसी परीक्षण में परीक्षार्थियों के द्वारा प्राप्त अंकों का वितरण स्पष्ट रूप से ऋणात्मक दिशा में विषम है, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, सही नहीं है के बारे में बात की गई है। Most of the examinees crossed the passing cut score of the test, या फिर the average difficulty level of the test item was low, या फिर ये कहता है कि the mean score of the examinees was more than the median score, या फिर modal value was less than the mean but more than the median. तो यहाँ पे कौन सा जो है सही नहीं है, तो राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन डी, ठीक है। साथ ही जो है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्कोर की बात कर लेते हैं, जिसमें आपका स्क्यूड नेगेटिवली आएगा, स्क्यूड पॉजिटिवली आएगा और जीरो जो है जीरो स्क्यूड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका, आपका डिस्ट्रीब्यूशन होता है जो पॉजिटिवली स्क्यूड होता है, ठीक है, वो कुछ इस तरह से होता है, और नेगेटिवली जो स्क्यूड होता है वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना है जो पॉजिटिवली जो स्क्यूड है, यानी कि जो पॉजिटिवली जो तिरछापन है, इसी को हम राइट स्क्यू भी बोलते हैं, ठीक है, और इसको जो है हम बोलते हैं लेफ्ट स्क्यू, जो कि नेगेटिवली जो है स्क्यूड नेगेटिवली होता है। इनकी स्क्यूनेस होती ही क्या है, तिरछापन होता है, ठीक है। ये तिरछापन किस लिए होता है कि सांख्यिकीय वितरण की जो विषमता है, इसमें जो वक्र है या तो दाईं तरफ या फिर बाईं तरफ क्या होता है, तिरछा दिखाई देता है, ठीक है। तो नेगेटिव स्क्यू जो लेफ्ट स्क्यू होता है आपका, वो लेफ्ट साइड में ज़्यादा लॉन्ग होता है, यानी कि देखो ये क्या है, लेफ्ट साइड में ज़्यादा लॉन्ग है, ठीक है। और आपका जो पॉजिटिवली स्क्यूड होता है, ये राइट साइड के अंदर ज़्यादा लॉन्ग टेल होती है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और नेगेटिव स्क्यूनेस के अंदर जो होता है डिस्ट्रीब्यूशन में मीन जो है मीडियन से कम होता है। यहाँ पे जो आपका जो होता है मीन, यहाँ पे होता है आपका मीडियन और यहाँ पे होता है आपका मोड, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो आपके जो मीन की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, mean is less than median, ठीक है। यहाँ पे मीन की वैल्यू मीडियन से कम होती है, ठीक है। और यहाँ पे जो मोड की जो वैल्यू है वो हमेशा जो है मीन और मीडियन से ज़्यादा होती है। देखो यहाँ पे जो है मोड है और इन दोनों से इसकी वैल्यू क्या होएगी, ज़्यादा होएगी, ये आपको हमेशा याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The portfolio assessment technique as a part of pedagogical practice is used for the purpose of evaluating students and involve recording. Portfolio आकलन जो तकनीक है शैक्षणिक प्रथाओं के भाग के रूप में छात्रों के मूल्यांकन के लिए प्रयोग की जाती है। तो ये किसमें प्रयोग की जाती है, laboratory work after the end of a semester, या फिर learning outcomes after completion of a course, या फिर progress in learning and performance over a period of time, या फिर readiness for an impending competitive examination, ठीक है। तो इसमें आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन सी, कि किसी समय अवधि में क्या करती है ये स्टूडेंट की जो लर्निंग होती है, परफॉर्मेंस होती है, उसको क्या करती है, रिकॉर्ड करती है, ठीक है। तो पोर्टफोलियो असेसमेंट में जनरली क्या रखा जाता है, एक लर्निंग की एक डेवलपमेंटल प्रोग्रेस रिपोर्ट होती है, आप इसको ये भी कह सकते हैं कि ये क्या होती है, लर्नर की जो है डेवलपमेंटल प्रोग्रेस रिपोर्ट, इसके नाम से भी इसे जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टूडेंट के वर्क का कलेक्शन होता है जो लॉन्ग पीरियड में गैदर किया जाता है। यानी कि देखो यहाँ पे भी बोला गया कि over a period of time, यानी कि किसी समय अवधि में जो है उसको रिकॉर्ड किया गया है, ठीक है। तो ये जो रिकॉर्ड किए जाने वाली जो चीज़ें होती है, कई बार आपसे ये भी अभी मतलब आगे जो एग्जाम है उसमें ये पॉसिबिलिटी रहेगी कि आपसे ये पूछा जा सकता है कि पोर्टफोलियो असेसमेंट में जो है कौन-कौन सी चीज़ें आती है। जैसे कि पोर्टफोलियो असेसमेंट की अगर हम बात करें तो आपके जितने भी रिटर्न असाइनमेंट हैं वो आपके पोर्टफोलियो असेसमेंट के अंदर आएँगे, ठीक है। आपने कोई भी ड्राफ्ट तैयार किया हुआ है ये आएगा, आपका कोई भी आर्ट वर्क हो सकता है, आपकी कोई भी प्रेजेंटेशन हो सकती है, ये आपकी क्या है पोर्टफोलियो असेसमेंट टेक्निक के अंदर या पोर्टफोलियो असेसमेंट के अंदर आएँगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
An independent variable in an experimental study which is manipulated by the investigator at his will is technically known as. Independent variable experimental study के अंदर जो मैनिपुलेट किया जाता है इन्वेस्टिगेटर के द्वारा अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग, तो उसको टेक्निकली क्या बोलते हैं? तो उसको हम टेक्निकली बोलेंगे ट्रीटमेंट वेरिएबल। ठीक है, कंफाउंडिंग वेरिएबल क्या होता है? ये इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच का एक वेरिएबल होता है जो इनकी रिलेशनशिप को अफेक्ट करता है। ये जो इंटरफेयरिंग वेरिएबल होता है वही इंटरवेनिंग वेरिएबल होता है। और मॉडरेटर वेरिएबल क्या होता है, इंटरवेनिंग वेरिएबल किस तरह से रिलेशनशिप को या किस चीज़ को अफेक्ट करता है, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, ताकि हमें पता चल सके कि आप जो रिसर्च में कितना कुछ पढ़ चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। An engineering company wants to recruit fresh graduates. ये फ्रेश ग्रेजुएट्स को रिक्रूट करना चाहती है किसी स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए, यानी कि कुछ अलग सा वर्क है, स्पेसिफिक नेचर ऑफ वर्क है। Company decides to conduct a selection test. ये एक सिलेक्शन टेस्ट लेगी, किस टाइप का टेस्ट जो है ये लेगी, यानी कि किस टाइप का जो टेस्ट है वो अप्रोप्रिएट रहेगा इस पर्पज़ के लिए। Mental ability test, achievement test, aptitude test या फिर पर्सनैलिटी असेसमेंट। तो देखिए कोई भी कंपनी जब भी रिक्रूट करेगी तो उसके लिए जो टेस्ट अप्रोप्रिएट रहेगा वो आपका रहेगा एप्टीट्यूड टेस्ट। ठीक है, अचीवमेंट टेस्ट जो है टीचर लेता है क्लास के अंदर बच्चों के अचीवमेंट देखने के लिए, उसने कितना जो है लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स को कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, मेंटल एबिलिटी टेस्ट भी, अ, जो स्टूडेंट की मेंटल एबिलिटीज़ को टेस्ट करने के लिए जो है कंडक्ट किया जाता है। पर्सनैलिटी के ट्रेट्स के बारे में जानने के लिए जो पर्सनैलिटी असेसमेंट टेस्ट जो है पर्सनैलिटी असेसमेंट किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Given below are two statements. यहाँ पे दो स्टेटमेंट है, वन को लेबल किया गया है असर्शन के रूप में, अदर को लेबल किया गया है रीजन के रूप में। तो असर्शन क्या कहती है, the value of reliability coefficient of a test, जो वैल्यू होती है रिलायबिलिटी कोफिशिएंट की वो वेरी करती है जीरो से पॉजिटिव वन के बीच में, बट can not be negative, ये कभी नेगेटिव नहीं हो सकती है कहता है। The correlation of a set of score with itself और set of parallel score can not be negative. कहता है जो कोरिलेशन होती है सेट ऑफ स्कोर्स की इटसेल्फ के अंदर या फिर सेट ऑफ पैरेलल स्कोर के अंदर वो भी नेगेटिव नहीं हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा सही है कौन सा गलत है फ्रेंड्स ये हम आपको बताएंगे यूजीसी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे जो है दोनों सही है। ठीक है, और यूजीसी ये कहता है कि ये जो है इसकी सही व्याख्या भी है। अगर आपको क्वेश्चन में कोई डाउट लगता है आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, listening is badly affected by, listening किससे अफेक्ट होती है? मैसेज ओवरलोडेड होते हैं, या फिर आपकी जो स्पीकिंग की जो स्पीड है वो ज़्यादा हाई है, या साइजेबल हियरिंग लॉस आपको है, जिसको फिजियोलॉजिकल प्रॉब्लम भी कहते हैं, ऑल ऑफ the above. देखिए लिसनिंग जो है इन सभी फैक्टर्स के कारण क्या होती है, अफेक्ट होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, you are in a class on the very first day of the opening session and take introduction of the student, the primary objective of this introduction for you is. देखिए आप एक टीचर के रूप में फर्स्ट सेशन के अंदर आप ज-, जैसे ही सेशन, अ, ओपन होता है आप जाते हैं और इंट्रोडक्शन लेते हैं स्टूडेंट का, तो इस इंट्रोडक्शन का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? आप स्टूडेंट की पोटेंशियलिटी के बारे में जानना चाहते हैं, साथ ही उनकी फैमिली स्टेटस को सिलेक्शन करते हैं उन स्टूडेंट का, ठीक है, who can do the school job for you, जो आपके लिए स्कूल का काम कर सकते हैं, या फिर आइडेंटिफिकेशन करती है पोटेंशियल स्टूडेंट की जो क्या करती है, who may serve you throughout this session, ठीक है, या नन ऑफ द अबो। यहाँ पे क्या इसका राइट आंसर होगा, ये होगा to know about student potentiality, student के पोटेंशियल को जानना कि वो कितना काम कर सकते हैं, साथ ही साथ उनकी जो फैमिली स्टेटस है, ठीक है, इस ये आपका इंट्रोडक्शन का मतलब होगा या प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the process of communication enhances, जो प्रोसेस होती है कम्युनिकेशन की वो इनहेंस करती है, किसके थ्रू इनहेंस होती है? बिलोंगिंग्स के थ्रू, या फिर security and freedom to make choices, या informality of meetings and avoidance of pressure, या फिर ऑल ऑफ दिस। जो प्रोसेस होती है कम्युनिकेशन की वो इनहेंसेस होती है ऑल ऑफ दिस के, जो आपके आसपास के लोग हैं उनसे भी आपकी कम्युनिकेशन की जो प्रोसेस है वो इनहेंस होती है, या सिक्योरिटी और जो फ्रीडम आपको मिली है चॉइस करने की उनसे भी वो क्या होती है, इनहेंस होती है। तो इसके राइट आंसर क्या है, all of these. Next question है, which of the following skill has the largest share in communication time in school और कॉलेज। ठीक है, राइट आंसर आपको चूज करना है listening, reading, writing and speaking. तो इनमें से कौन सा ऐसा स्किल है जो लार्जेस्ट शेयर करता है, यानी कि आपको ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाता है कम्युनिकेशन के अंदर, ठीक है, स्कूल और कॉलेज टाइम में, तो ये होगा आपका लिसनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, while teaching in the class one of your student pointed out sharply your mistakes, what will you do in such a condition. देखिए आप क्लास के अंदर टीचिंग कर रहे हैं और आपका एक स्टूडेंट है जो आपकी गलतियाँ निकाल रहा है, तो उस टाइम पे आप ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे? आप क्लास को छोड़ देंगे उस दिन, या फिर आप स्टूडेंट को जो है गुस्से से उसको ताड़ेंगे, डांटेंगे, या फिर आप अपने जो गलती की है उसके लिए सॉरी फील करेंगे, या फिर आप कोई भी इमोशन शो नहीं करेंगे। देखिए जब आपने गलती की है तो आप क्या करेंगे, सॉरी फील करेंगे, तो राइट आंसर यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a group of student enter your room and abuse you and behave violently with you, at that time how would you control your emotions. एक स्टूडेंट का ग्रुप आपके रूम के अंदर एंटर करता है और आपको गालियाँ देना शुरू कर देता है, तो आप उनके साथ किस तरह से बिहेव करोगे, ठीक है। You will react in similar tone, आप उनके उनके साथ उसी तरह बिहेव करोगे जैसे वो आपके साथ करते हैं, ठीक है। या फिर आप first you will try to pacify their emotions, then ask politely about their behaviour, या फिर you will feel ashamed among your teaching community.
या फिर you will report the case to the principal with recommendation of punitive measures. देखिए अगर कोई भी स्टूडेंट एकदम से आपको गाली देने लग जाते हैं तो इसका राइट आंसर होगा कि आप किस तरह से बिहेव करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा सबसे पहले तो आप देखने की कोशिश करेंगे उनके इमोशंस क्या है, आप उनको समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद आप उनको पोलाइटली बोलोगे कि किस तरह से वो ऐसा बिहेवियर जो है कर रहे हैं। बेटर क्लासरूम मैनेजमेंट मीन्स, जो बेटर क्लासरूम मैनेजमेंट होती है उसका क्या अर्थ होता है? जो पर ग्रुप वर्क होता है और बेटर इंटरेक्शन होता है पीपल्स के अंदर, pre preparation of teacher in the making of stable aids, getting the attention and cooperation of all the student before starting the class, all of this. देखिए बेटर क्लासरूम मैनेजमेंट के अंदर क्या होता है, getting the attention and cooperation all the student. जैसे ही आप कोई भी काम करना स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले सारे स्टूडेंट का ध्यान उसकी तरफ होना चाहिए और स्टूडेंट का कोऑपरेशन आपके लिए जरूरी होता है, तभी आपकी क्लासरूम मैनेजमेंट बेटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, all are the example of media of two way communication except. कहता है कि सारे के सारे टू वे कम्युनिकेशन का जो मीडिया है उसके एग्जाम्पल है, बट ये नहीं है। पब्लिक मीटिंग, पदयात्रा, स्ट्रीट प्लेज या फिर प्रोसेशन एंड रिलीज। देखिए फ्रेंड्स इसके अंदर से जो स्ट्रीट प्लेज है यानी कि जो नुक्कड़ नाटक होते हैं वो टू कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल नहीं है, बाकी सारे के सारे क्या है टू वे कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है। Which of the following cannot be a good way of communication in promoting literacy among villagers? कौन सा एक अच्छा वे नहीं होता जब आप विलेजर्स को जो है लिटरेसी यानी कि पढ़ना लिखना उनको सिखाते हैं उसको प्रमोट करने में। डेमोन्स्ट्रेशन है, रीडिंग एंड राइटिंग है, providing material on TV and film projector या फिर लार्ज ग्रुप डिस्कशन। देखिए इसके अंदर से जो रीडिंग और राइटिंग है वो एक गुड वे नहीं होता, बट डेमोन्स्ट्रेशन और जो providing material TV and film projector और लार्ज ग्रुप डिस्कशन होते हैं ये एक बेटर वे होते हैं या गुड वे होते हैं कम्युनिकेशन का, ठीक है, लिटरेसी को देने के लिए या इम्पार्ट करने के लिए विलेजर्स के अंदर। Teachers who are enthusiastic in the classroom teaching, options आपके सामने हैं। Often lack proficiency in the subject which stay hidden under their enthusiasm, simply dramatize to hold the students attention, involve the students in the teaching learning process या फिर ऑल ऑफ द अबव। देखिए वो टीचर जो एंथुसियास्टिक होते हैं क्लासरूम टीचिंग के अंदर वो क्या करते हैं, अपने स्टूडेंट को क्या करते हैं, उन इन्वॉल्व करते हैं टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंदर। यानी कि जो टीचर ज़्यादा उत्साही होते हैं टीचिंग के लिए, क्लासरूम टीचिंग के लिए, वो क्या करते हैं, अपने स्टूडेंट को भी क्या करते हैं, इन्वॉल्व करते हैं टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंदर, तभी जो है लर्निंग और जो टीचिंग है वो बेटर वे से हो पाती है। All are the component of listening, सारे के सारे कंपोनेंट लिसनिंग के हैं, एक्सेप्ट इनमें से कोई एक नहीं है। Hearing, attending, being attentive, answering या फिर अंडरस्टैंडिंग एंड रिमेम्बरिंग। देखिए सारे के सारे लिसनिंग के कंपोनेंट है, ये, अ, क्वेश्चन बहुत ही इजी है और एक नहीं है तो वो कौन सा नहीं है, आंसरिंग नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये लिसनिंग में नहीं है, ये स्पीकिंग की कैटेगरी में आएगा, ये इसको स्पीकिंग का कंपोनेंट कहेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a student wear some odd dress and attends your class then you will. एक स्टूडेंट आपकी क्लास में अलग तरह की ड्रेस पहन के आता है, यानी कि जो स्कूल की यूनिफॉर्म नहीं है वो नहीं पहन के आता, अलग तरह की ड्रेस पहनता है और आपकी क्लास अटेंड करता है, तो आप क्या करेंगे? Ask the student do not attend the class. Student को बोलोगे कि आप क्लास अटेंड ना करें। मेक ए जोक ऑन हिम, उसका मजाक बनाएँगे या कम्युनिकेट करेंगे उसके साथ कि इस तरह के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। Not give an attention on it, उसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दोगे। देखिए एज ए टीचर, टीचर होने के नाते आपका फर्ज बनता है कि आप स्टूडेंट के साथ कम्युनिकेट करोगे और उनको बताओगे कि इस तरह की ड्रेसेस जो है स्कूल के अंदर नहीं पहननी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a successful communicator. ठीक है, इनमें से कौन सा सक्सेसफुल कम्युनिकेटर नहीं है? सक्सेसफुल कम्युनिकेटर के देखिए यहाँ पे ऑप्शन गिवन है, one who present material in a precise and clear way, जो मटेरियल को प्रेजेंट करता है प्रिसाइज और क्लियर वे से, या फिर वन हु इज एबल, जो एबल है अडेप्ट करता है हिमसेल्फ अपने आप को, वो कम्युनिकेट कर सकता है जो सामने वाले की जो लैंग्वेज है उसके साथ, या फिर one who knows a lot but is somewhat reserve in his attitude, कहता है कि वो जानता बहुत ज़्यादा बट वो एक एटीट्यूड ज़्यादा रखता है, वो मतलब आ, कुछ कहना नहीं चाहता। या फिर one who sometime become informal before the receiver and develop rapport, कहता है कि एक ऐसा आदमी जो इनफॉर्मल हो जाता है कभी-कभी, ठीक है, रिसीवर्स के सामने और अपनी रैपोर्ट उनसे डेवलप कर लेता है। तो इसके अंदर जो सक्सेसफुल कम्युनिकेटर है वो उसकी तीन क्वालिटीज यहाँ पे गिवन है, बट एक नहीं है तो वो होगी option C, one who know a lot, जानता तो बहुत ज़्यादा है बट वो क्या करता है कि अपना एटीट्यूड रखता है, वो किसी को बताना नहीं चाहता, वो अपनी चीज़ें जो है अपने पास रिजर्व रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the most important aspect of communication listening can be improved by. जो मोस्ट इंपोर्टेंट एस्पेक्ट है कम्युनिकेशन का और लिसनिंग का, उसको इम्प्रूव किया जा सकता है कैसे? Making the attention fully paid, making the communicated material novel, interesting and need based, making voice effective and impressive, all of the above. तो राइट आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव, कि जब आप अपने कम्युनिकेशन और लिसनिंग को जो है इम्प्रूव करना चाहते हैं तो आपको अटेंशन भी देना होगा, इनकी फुल अटेंशन आपको देना होगा, साथ ही साथ जो कम्युनिकेटेड मटेरियल है वो नॉवल, इंटरेस्टिंग होना चाहिए और नीड बेस्ड होना चाहिए, ठीक है, और आप अपनी वॉइस को इफेक्टिव और इम्प्रेसिव बनाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following step would you consider first as an effective communicator? Select the channel of communication, plan and evaluation procedure, specify the objective of the communication, या फिर identify various media of communication. देखिए यहाँ पे कहता है कि कुछ स्टेप होते हैं जो आप कंसिडर करोगे फर्स्ट इफेक्टिव कम्युनिकेटर बनने के लिए, तो उनमें से क्या है?
स्पेसिफाई करोगे आप अपने ऑब्जेक्टिव ऑफ कम्युनिकेशन को, इनके आपके कम्युनिकेशन के ऑब्जेक्टिव क्या हैं, तभी क्या है एक इफेक्टिव कम्युनिकेटर बन पाओगे। Thanks for watching friends.